हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं वीविंग टेक्नीशियन का फोर्टीन फोर्टीन लेके आया हूँ, जो है cause and remedies of winding faults in textile. बराबर, जो winding package है उसमें कौन कौन से फॉल्ट आते हैं उसके बारे में आज हम समझेंगे। बराबर है, तो हम क्या समझेंगे winding faults के बारे में। बराबर है, तो पहला है फॉल्टी शेप ऑफ पैकेज। क्या है? फॉल्टी शेप ऑफ पैकेज। ये यहाँ पे डायग्राम पे बताया गया जो सही, जो पैकेज का शेप सही है और गलत पैकेज का शेप है, तो इसको क्या बोलेंगे हम? फॉल्टी शेप ऑफ पैकेज। बराबर, समझ में आ गया? जो यहाँ पे ड्रॉ किया ये सही है और ये गलत है, तो इसको क्या बोलेंगे? फॉल्टी शेप ऑफ पैकेज। बराबर, अब मशीन में ऐसा पैकेज क्यों बन रहा है, उसकी वजह क्या है, बराबर है, उसके बारे में हम समझेंगे। तो ये क्या है? कोस। बराबर, तो पहला क्या है? फॉल्टी यार्न गाइड। जो ये गाइड होता है वो क्या होगा? फॉल्टी होगा, बराबर, बराबर होगा नहीं, तो ऐसा हो सकता है। बराबर, दूसरा क्या है? फॉल्टी बिल्डिंग डिवाइस। जब हम ये पैकेज वाउंड कर, करते हैं, बराबर, ऐसा शेप बनाने के लिए जो डिवाइस यूज होता है उसको क्या बोलते हैं? बिल्डिंग डिवाइस। वो सही नहीं होगी तो भी ये हो सकता है। बराबर, फॉल्टी ट्रावर्स मोशन, जो ये, ये जो गाइड है जो इस तरफ मूव होता है और इस तरफ मूव होता है वो सही नहीं होगा तो भी ऐसा शेप आ सकता है। बराबर, फॉल्टी ड्रम गाइड, ये जो ड्रम गाइड है, बराबर, ये जो ड्रम है जो, जो ये लाइन दी गई वो भी सही नहीं होगी तो भी ये हो सकता है। बराबर, अब ये पैकेज ऐसा ना बने, ऐसा ही पैकेज बने, उसके लिए हमें क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए उसके बारे में हम समझेंगे। तो क्या होना चाहिए? Correct the yarn guide. Yarn guide कैसा होना चाहिए? परफेक्ट और करेक्ट होना चाहिए। बराबर है। Accurate building device, building device को, बिल्डिंग डिवाइस क्या ना कैसी होनी चाहिए? सही होनी चाहिए। बराबर है। परफेक्ट द ट्रावर्स मोशन, जो ये मोशन है ट्रावर्स का वो भी क्या होना चाहिए? परफेक्ट। बराबर, वो ऐसा नहीं कि इसने एक राउंड किया और इधर कम आया फिर ज़्यादा, ऐसा नहीं, जैसा उसका ट्रावर्स है उतना ही होना चाहिए। बराबर है। करेक्ट ड्रम गाइड, ये गाइड क्या होना चाहिए? ये सब जो गाइड दिया गया है वो ड्रम के ऊपर वो भी क्या होना चाहिए? बिल्कुल सही होना चाहिए। वो उसमें कुछ भी गड़बड़ होगा तो ऐसा पैकेज बन सकता है। बराबर, तो ये समझ गए आप।
फॉल्टी शेप ऑफ़ के पैकेज में क्यों बनता है, कैसे बनता है, कौन कौन सी वजह है, बराबर। ये वजह ना हो तो हमें क्या क्या ध्यान करना है। तो हम जब भी मशीन चालू करेंगे तो हमको ये सब देख लेना है, बराबर। नहीं देखेंगे तो ऐसा इसका ऐसे शेप टाइप का पैकेज बनेगा, बराबर। हम चेक कर लेंगे सब एक्यूरेट तो हमें कैसा पैकेज मिलेगा, ये सही तरह से पैकेज मिलेगा, बराबर। तो ये समझ गए। अब हम दूसरे पे जाते हैं, जेल फॉर्मेशन और स्टिचिंग। क्या बोलते हैं? जेल फॉर्मेशन और स्टिचिंग, बराबर। तो कोस क्या है? Improper set of cone holder, बराबर। जो कोन का होल्डर होगा वो अपने बराबर नहीं लगाया होगा तो ये जेल फॉर्मेशन हो सकता है, बराबर। उसको दूर करने की क्या करना पड़ेगा, सावधानी क्या रखनी पड़ेगी, तो हमें चेक करना है accurate the set of cone holder. क्या होना चाहिए? Can cone holder accurate होना चाहिए, बराबर। अब जेल फॉर्मेशन हम डायग्राम की तरह से देखेंगे। जब ये पैकेज रखा गया है, बराबर, उसको ऐसे देखेंगे तो ये जो है कोन है, बराबर, उसके ऊपर क्या बाउंड किया गया है, यान बाउंड किया गया है, बराबर। और जो ये लाइन, ये लाइन दी गई है वो क्या है, फ्लोटिंग एंड है, बराबर। ये यहाँ पे फ्लोट हुए हुए यान दिखेंगे तो उसको क्या बोलेंगे, जेल फॉर्मेशन। मैं ये डायग्राम में भी देखा है, जो ये पैकेज बाउंड किया है, जो ये कोन पे एक्स्ट्रा यहाँ पे धागा दिखा है, बराबर, वो दिखा गया, वो क्या है, जेल फॉर्मेशन है। उसको जेल फॉर्मेशन क्यों बोलते हैं? तो मान लो ये पैकेज है, उसके ऊपर ऐसा ऐसा है, बराबर। जब आज चोर है वो जेल में होगा तो वो कैसे होगा, सड़िया के पीछे, बराबर, के जेल के पीछे होगा, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, जेल फॉर्मेशन और स्टिचिंग, बराबर है। हम आगे जाएँगे तीसरे पे, समझ में आ गया जेल फॉर्मेशन, बराबर। हम आगे बढ़ेंगे, अब क्या है, फॉर्मेशन ऑफ रिबन, बराबर। जो पैकेज में ऐसा रिबन टाइप का फॉर्मेशन होता है उसके बारे में हम समझेंगे, बराबर। क्यों ये होता है, बराबर। पहले देखेंगे कि ये रिबन फॉर्मेशन क्यों होता है, किस वजह से होता है। तो improper set of cam switch, जो हमें मशीन है, बराबर, मशीन में है, तो उसमें जो कैम, कैम स्विच लगाई गई है वो इनप्रॉपर होगी, बराबर नहीं लगाई होगी, तो ऐसा रिबन टाइप हो सकता है, बराबर। आप जैसे वाउंड कर रहे हैं ऐसा आ रहा है सब पैकेज में, तो हमने समझ लेने का कि कैम का स्विच इनप्रॉपर है, इसकी वजह से आकर। तो हमें क्या सावधानी रखनी है, perfect set of cam switch, बराबर है। तो हमें क्या करना है, perfect set of cam switch. हमको कैम स्विच चेक करना है कि वो सही है कि नहीं है, बराबर।
अब मैं मैं ये बोलना चाहूँगा कि आपको ये समझने के लिए आपको एक बार winding मशीन का नॉलेज होना ज़रूरी है। जो आपके पास winding मशीन का नॉलेज नहीं होगा तो ये जो मैं समझा रहा हूँ वो आपको समझ में नहीं आएगा, बराबर। तो आपको एक एक पार्ट का जो है winding मशीन का वो आपको समझना सम, समझते होंगे आप, तभी ये आप समझ पाओगे, बराबर। अब क्या है पांचवा, चौथा, चौथा है, सॉरी चौथा है, क्या है, सॉफ्ट पैकेज। ये सॉफ्ट पैकेज भी बोल सकते हैं उसको, लूज पैकेज भी बोल सकते हैं, बराबर। तो ये लूज पैकेज क्यों बनता है, तो उसका रीजन क्या है, तो हम देखेंगे insufficient loading of the cradle. जो क्रेडल रहता है वो क्या होगा, उसका लोडिंग क्या होगा, इनसफिशिएंट। वो लोड जो, जो प्रेशर देना चाहिए पैकेज पर, बराबर, वो दे नहीं पाएगा, तो ऐसा सॉफ्ट पैकेज हो सकता है, बराबर। तो हमको क्या करना है, चेक करना है। क्या चेक करना है, sufficient loading of the cradle. अब क्रेडल क्या है, जो ये ड्रम होगा, ड्रम के ऊपर जो हमने समझ लो कि ये पैकेज हमने बनाया है, बराबर, ये पैकेज जो बन रहा है, जो ये होल्डर को रखेगा, पकड़ेगा, बराबर, यहाँ पे पकड़ेगा और यहाँ पे पकड़ेगा, बराबर, ये दो तरफ से उसको पकड़ेगा, इसको क्या बोलते हैं, क्रेडल, बराबर। क्रेडल क्या होता है, उसको जो पैकेज को है, जो ड्रम से उसको क्या करता है, उसके ऊपर प्रेशर से उसको दबा के रखता है, तो बराबर ये घूमेगा भी, स्लिपेज भी नहीं होगा, बराबर है। और ये, ये लोड सही तरह से होगा, ये नीचे वाला लोड बिल्कुल सही तरह से होगा तो कोई प्रॉब्लम आएगा नहीं, सॉफ्ट पैकेज बनेगा नहीं, बराबर, समझ में आ गया। अब क्या है पांचवा, कॉलेप्स कोन, बराबर, क्या होगा, कॉलेप्स कोन। <coughs> अब जो हम कोन यूज कर रहे हैं, बराबर, जो ये राउंड वाला है, बराबर, समझ लो कि ये कोन राउंड वाला है, बराबर, और जब बाउंड होगा तो वो क्या हो जाएगा, ये ऐसा टेंशन की वजह से ये जो भाग, ये जो भाग है वो अंदर की तरफ मुड़ जाएगा, तो क्या बोलेंगे उसको, कॉलेप्स कोन, बराबर, क्या बोलेंगे इसको, इसको क्या बोलेंगे, कॉलेप्स कोन, बराबर। तो इसका सिंपल रीजन है कि ये क्यों हो रहा है, तो यूजिंग ऑफ फॉल्टी कोन्स, हम क्या करेंगे, फॉल्टी कोन्स यूज करेंगे तो इस टाइप का दिक्कत आएगा, बराबर है। तो उसको सही करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो रेमेडी क्या है, should be use fault free cone, बराबर। हमें जो पतला कोन है, बराबर, उसका जो कोन आता है वो सॉफ्ट होगा, बराबर है, वो एकदम कड़क रहना चाहिए। तो जैसे उस पर टेंशन यान का जो टेंशन आता है वो क्या रहेगा, उसको बेंड नहीं करेगा, तो वो क्या होगा, सही होगा, बराबर है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो ज़रूर और लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. ये part-1 है, पार्ट-2 में और भी है वाइंडिंग फॉल्ट्स, मैं अगले वीडियो में लेके आऊँगा, बराबर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो ज़रूर और लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.